अश्कार दोस्तों, आव सीके चैनल में आपका स्वागत है आज मैं न्यूबार्ण बेबी के लिए फुल आस्तिन का बेबी फ्रॉक बनाऊंगी इसके लिए मैंने बर्दमान का बेबी सॉफ्ट बुल लिया है और दस नंबर की सलाई तो दस नंबर की सलाई पे मैंने 60 फंदे डाल लिया है और चार लाइन उल्टा उल्टा बुना है जिससे दो उल्टे फंदों की धारी सामने से और दो पीछे से आ गई है तो अब ये हमारा पाच्वा लाइन है तो पहले फंदे मैंसे नीट वाइस सलाई डालेंगे उन अपनी ओर करेंगे सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे लास्ट के चार फंदों को छोड़ के तो देखिए फ्रांट्स मैंने पूरी लाइन कम्प्रीट कर लिया है सभी फंदे उल्टा बुन लिया है अब सिर्फ चार फंदे शेस रह गया है तो हम उनको सलाई पे लपेट के वापस अपनी तरफ लाएंगे दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे यहाँ पे हमने एक जाली दी और दो फंदों का एक किया यानि कि जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो गए और फिर लास्ट के दो फंदे हम उल्टा बुन लेंगे यहाँ पे हमने बटन हूल बनाया है अब हम फिर रॉंग साइड में आ गया है तो पहले फंदे को हम नीट वाइस लाई डालेंगे उन अपनी ओर करेंगे और अब शेस फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे तो यह हमारा छठा लाइन है और दो लाइन और हम उल्टा उल्टा बुनेंगे आठ लाइन का हम बॉडर बनाएंगे तो आठ लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स हमने आठ लाइन बुल लिया है जिससे चार उल्टे फंदों की धारियां सामने से और चार पीछे से आ गए है अब हम इन साठ फंदों को पांच भागों में दिवाइट करेंगे दो फ्रेंट के, दो आस्तिन के और एक बैग के तो चलिए देखते हैं कि हम ये कैसे करेंगे तो हमारे फार्ट साठ फंदे है और इसे हमें पांच भागों में दिवाइट करना है हमने छे-छे फंदों को बॉर्डर पे रखा है छे छे फंदो को बॉर्डर पे, फ्रंट पार्ट में छे फंदा, आस्तिन में छे फंदा, फर्स डिवाइडर में दो फंदा, सेकंड डिवाइडर में दो फंदा, बैक में सूला फंदा, थर्ड डिवाइडर में दो फंदा, आस्तिन में छे फंदा, फोर डिवाइडर में दो फंदा फ्रंट सेकंड फ्रंट में छे फंदा तो हमने साथ फंदो को बाटा है 6 बर्डर का प्लस 6 यह हमारा फ्रंट का प्लस 2 दिवाइडर प्लस 6 आस्तिन प्लस 2 सेकंड दिवाइडर प्लस 16 बैक का प्लस 2 थोर्ड दिवाइडर प्लस 6 सेकंड आस्तिन प्लस 2 फोर दिवाइडर प्लस 6 यह फ्रंट और प्लस 6 यह हमारा बार्डर का तो हमने साथ फंदो को इस तरह दिवाइड किया तो चलिए फ्रंट अब हम स्वेटर पे इसे बनाते हैं तो पहले फंदे में हम ऐसे नीट वाइड स्लाइड डालेंगे उन अपनी और करेंगे यह हमारा नाइंत रो है और पांच फंदा उल्टा बुनेंगे तीन चार पांच तो यह छे फंदे हमारे बॉर्डर के हो गया अब उन दूसरी और करेंगे छे फंदा सीधा बुनेंगे यह हमारा फर्स डिवाइडर हो गया अब उन अपनी और करेंगे और छे फंदों को जाली देते हुए सीधा बुनेंगे तीन चार पांच छे यह हमारे आस्तिन के फंदे हो गया अब उन अपनी और करेंगे दो फंदों को जाली देते हुए सीधा बुनेंगे तो ये दो फंदे हमारे second divider हो गए अब उन अपनी और करेंगे 16 फंदों को जाली देते हुए सीधा भुनेंगे तो 16 फंदे हमारे back के हो गए अब उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए 2 फंदों को सीधा भुनेंगे ये हमारा third divider हुआ उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए 6 फंदों को सीधा बुनेंगे 2, 3, 4, 5, 6 यह हमारा सेकंड आस तीन हुआ उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए 2 फंदे सीधे बुनेंगे यह हमारा 4 दिवाइडर हुआ उन अपनी और करेंगे 6 फंदा जाली देते हुए सीधा बुनेंगे 4, 5, 6 और अब लास्ट में 6 फंदे बचे हैं तो उन अपनी और करेंगे इन 6 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे यह हमारे बॉर्डर के फंदे हैं अब हम रॉंग साइड में हैं यह हमारा दस्वा लाइन है तो हम पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाई जालेंगे उन अपनी और करेंगे और सबी फंदों को उल्टा बुनेंगे पूरी लाइन हम उल्टा बुनेंगे अब हम फिर सामने की तरफ हैं पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाई जालेंगे उन अपनी और करेंगे और पांच फंदे उल्टा यह हमारा ग्यारवा लाइन है तो हमने बाडर के फंदे उल्टे बुन लिए उन दूसरी और करेंगे और छे फंदा उल्टा बुनेंगे तो छे फंदा हमने सीधा बुना अब उन अपनी और करेंगे और चार फंदे जाली देते हुए सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार चार फंदे हमने सीधा बुन लिए अब उन अपनी और करेंगे और फिर जाली देते हुए छे फंदा सीधा बुनेंगे तो छे फंदा हमने सीधा बुन लिया अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदे सीधे बुनेंगे तीन और चार चार फंदे हमने सीधा बुन लिये अब उन अपनी ओर करेंगे और सूला फंदे जो हमारे बैक के सूला फंदे हैं उन्हें हम सीधा बुनेंगे तो हमने सूला फंदो को सीधा बुन लिया अब उन अपनी ओर करेंगे और चार फंदो को जाली देते हुए सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार ये हमारा थर्ड डिवाइडर हुआ अब उन अपनी ओर करेंगे आज तीन के छे फंदे हैं उन्हें हम सीधा बुनेंगे अब उन अपनी ओर करेंगे ये हमारा फोर्ड डिवाइडर है जाली देते हुए चार फंद्या सीधा बुनेंगे अब उन अपनी ओर करेंगे और हमारे ये आस्तिन के छे फंदे हैं उन्हें हम सीधा बुन लेंगे आस्तिन के छे फंदे हमने सीधा बुन लिया अब बार्डर के छे फंदे बचे हैं जिने हम उल्टा बुन लेंगे रॉंग साइड में हम पहले फंदे को नीट वाइस लाई डालेंगे उन अपनी ओर करेंगे और शेस सभी फंदों को हम उल्टा गुलने अब हम सामने की तरफ हैं और ये हमारा 13 वा लाइन है तो पहले फंदे में नीट वैस लाई डालेंगे उन अपनी उर करेंगे 5 फंदा उल्टा अब उन दूसरी उर करेंगे और अब हम 8 फंदों को सीधा बुनेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ ये जाली के दोनों फंदे हमारे फ्रंट में आ जाएंगे और ये दो डिवाइडर के फंदे बुज़ा जाएंगे इनमें हम जाली देते हुए सीधा बुनेंग फिर उन अपनी उर किया अब देखिए आज तिन में 6 फंदे थे दो फंदे इधर से बढ़ गये दो फंदे इधर से बढ़ गये तो हो गये 10 फंदे तो अब हम जाली देते हुए 10 फंदों को सीधा बुनेंगे अब फिर उन अपनी उर करेंगे जाली देते हुए 20 फंदे तो जाली देते हुए हम 20 फंदों को सीधा बनाईगे तो हमने 20 फंदों को सीधा बुन लिया अब उन अपनी और करेंगे और 2 फंदों को जाले देते हुए सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी और अब ये हमारे आस्तिन के फंद हैं तो उन अपनी और करेंगे 10 फंदों को सीधा बुनेंगे अब ये हमारा फोर डिवाइडर है उन अपनी ओर करेंगे जाली देते हुए दो फंदा सीधा जाली देते हुए आठ फंदा सीधा बनाएंगे बार्डर के छे फंदे इन्हें हम उल्टा बना लेंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे अब ये हमारा फंद्रहवा लाइन है बार्डर के फंदो को हमने बुन दिया और फंद्रहवे लाइन में हम अपने तेरहवे लाइन को ही दोर आएंगे यानि कि हम आठ फंदो को सीधा बनेंगे तो आठ फंदों को हमने सीधा बुन दिया अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदे सीधे बुनेंगे दो, तीन, चार अब उन अपनी ओर करेंगे ये हमारा आस्तिन के फंदे हैं तो पिछली लाइन में हमने दस फंदे सीधे बुने थे और दस और देखिए यह जाली है तो यहीं पर हमें जाली देना है उन अपनी उर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदों को सीधा बुनेंगे चार फंदों को सीधा बुना उन अपनी उर किया और ये हमारे बैक के फंदे हैं तो बैक के फंदों में हमें हमने पिछली लाइन में 20 फंदे बुने थे जाली देते हुए तो इस बार भी हम 20 ही फंदे बुनेंगे तो 20 फंदों को हमने जाली देते हुए सीधा बुन लिया अब देखिए हम जाली के पास आ गया तो उन अपनी उर करेंगे और जाली देते हुए 4 फंदे सीधे बनाएंगे दो, तीन, चार अब उन अपनी उर करेंगे यह हमारा थर्ड दिवाइडर था अब यह आस्तिन के फंदे हैं तो जाली देते हुए 10 फंदो को पिसली लाइन में बुना था तो इस लाइन में भी हम जाली देते हुए 10 फंदो को सीधा बुन लिया देखिए हम जाली के पास आ गया तो उन अपनी उर करेंगे जाली देते हुए चार फंदे सीधे बना लेंगे दो, तीन, चार जाली देते हुए आठ फंदा सीधा बन लेंगे अब लास्ट में छे फंदे बचे हैं तो उन अपनी उर करेंगे और इन्हें हम उल्टा बुलनेंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे देखिए फ्रेंट्स ये हमारा सत्रहवा लाइन है तो हमने शुरुआत में देखिए छे फंदों को बुनकर दो फंदों पर जाली दिया था तो नवे लाइन में हमने छे फंदों को बुना फिर जाली दिया फिर दो फंदे सीधे फिर जाली ग्यार्वे लाइन में हमने तेरहवे लाइन में फिर ये दो फंदे जाली के दो फंदे हमारे फ्रंट में शामिल हो गए और छे से आठ फंदे हो गए और फिर हमने दो फंदों के दोनों तरफ जाले दिया पंद्रहवे लाइन में फिर हमने जाली की उपर जाली दिया और बीच में जाली के बीच में हमारे चार फंदे हो गए तो इस तरह ये एक फूल की तरह बनता चला जा रहा है दो तिर्षी जाली गई है यानि कि चार जाली हमारा पड़ चुका है तो इसी तरह हम ऐसे साथ तिर्षी जाली जाने चाहिए यानि कि टोटल चौदा एक तिर्षी जाली में दो जाली पड़ी हुई है तो चौदा जाली हमारी हो जाने चाहिए यानि ये साथ ऐसे काटे की तरह बनना चाहिए तो जब साथ बनाके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट्स हमने साथ डिजाइन कम्प्लीट कर लिया है और ये कुछ इस तरह बन के आया है इस समय देखिए फ्रेंट में फ्रेंट में शुरू में छे फंदे थे और चौदा जालिया बन गए यानि की 14 फंदे बढ़ गए तो यहां हो गए 20 फंदे और 6 फंदे हमारे बर्डर के यानि तोटल हो गए 26 फंदे आस्तिन में 6 फंदे थे 14 फंदे इधर से बढ़े और 14 फंदे इधर से बढ़े तो टोटल हो गए 34 फंदे और बैक में हमारे 16 फंदे थे 14 फंदे इधर से बढ़े 14 फंदे इस साड़ से बढ़े तो टोटल हो गए 44 स्टीचर तो हमने 60 फंदों से शुरू किया था और 14 फंदे इस साड़ में 14 फंदे इस साड़ में यानि 28 फंदे यहां बढ़े 28 फंदे यहां बढ़े 28 फंदे यहां और 28 फंदे यहां तो टोटल बढ़ गए 112 फंदे साट फंदों से हमने शुरू किया था, 112 फंदे बढ़ गया, तो इस समय सलाई पे हैं 172 फंदे, 172 इस्टीचस, अब हमें फंदे बढ़ाने नहीं हैं, बलकि अब हम दोनों साइड से, उल्टा उल्टा बुनेंगे, सामने से भी उल्टा और पीछे से भी उल्टा, इस तरह ब तो पास लाइन उल्टा बुन के मैं आपको दिखाती हूँ, तो देखिए फ्रेंट्स, हमने पास लाइन उल्टा उल्टा बुन लिया है, सामने से भी उल्टा और पीछे से भी उल्टा, जिसे तीन उल्टे फंदों के धारी सामने से और दो पीछे से आई है, और ये इस त तरह बनके त्यार हुआ है तो देखिए फ्रेंड्स बेबी फ्रॉग का चूली बनके त्यार है अगले पार्ट में हम इसकी आस्तिन बनाएंगे तो यदि आपको मेरा ये फ्रॉग डिजाइन अच्छा लग रहा हो तो आप इसे लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेर कीजिए थैंक्स फार वाचिंग